आपका हमारे चैनल पर स्वागत है आज हम आपके लिए बहुत ही यूसफुल और आपको रोज मरा में जो काम आने वाली टीप है वो लेकर आए हैं आज बहुत ही अच्छी टीप है आई होप आपको यह बहुत अच्छी लगेगी फ्रेंट तो आज मैंने ना सुई धागे की टीप लेके आई हूँ अक्सर हम बड़ी सुईयों में तो धागा बहुत असानी से दाल लेते हैं लेकिन सबसे ज्यादा दिक्कत हमें छोटी सुई में आती है नजर कितनी भी अच्छी रहेगी ना फिर भी छोटी सुई में धागा दालने वाग बहुत परिशानिया आती ह है और गर जिसकी नजर कमजोर है तो वो तो समझे सुई में धागा दाली नहीं सकता है और दो से पहले मैं हमें एक धागा। उसे हाथों पर रखना है दोनों उंगल्यों से उसे पकड़ लेना है बस सुई लेना है तो मैंने सबसे छोटी वाई और दहागये पीछहें करते जाना है तो आप देखेंगे न एक से दो सेकेंड़ी होता है और धागे सुई में धागा बहुत आसानी तरह से चला जाता है यह टीप आपको बहुत काम देने वाली है यह बहुत अच्छी टीप है और आप देखते नहीं रहोगे जट से हातों के साहिता से हमारा धागा बहुत आसानी से सुई में चला जाता है तो यह बहुत हैल्फुल होन उसमें से एक हमें तार लेना है तो यह प्लास्टिक का तार है अब लेना है कॉइन तो मैंने एक-एक के कॉइन लिये है तो आप कोई भी कॉइन ले सकते हो तो अब उस तार को हमें फोल्ड करना है और हैना फोल्ड करके हमें कॉइन के बीचो बीच रखना है बस अब हमें क्य तो बस तार को चिपकाते हुए लपीट लेना है अब हमें उसके उपर दूसरा कोईन रखना है ताकि जो उसके प्रेशर बना रहे और वो इधर उदर ना हो तो बस अब दोनों को हम चिपका लेंगे बहुत अच्छी तरह से चिपका लेंगे फ्रेंड अच्छी तरह से चिपका लेना है तो बहुत अच्छी से मैंने चिपका दिया है देखो इसी प्रकार आप चिपका दीजिएगा अलो हमारा सुई में धागा दानने का और्गनाइजर तैयार हो चुका है अब लेंगे हम छोटी वाली सुई आप कोई भी सुई में धागा दाल सकते हैं बहुत आसानी तरह से तो लोग एक दम आसानी से चला गया है अब हम लेंगे तार आप लेंगे अफे को उसी को तार से बाहर तो बहुत आसानी से सुई घागा चला जाता है बिलकुल भी दिक्कत नहीं हुई तो हर घर में आज थागे का काम होता है तो यह बहुत अच्छा औरगिनाईजर है तो हम कॉइन से भी हम सुई में धागा बहुत आसानी से डाल सकते अब लिया है मैंने ब्रश यह दिवाल अल लेंगे यह में आपक योग तो लेंगे अब उस चुटपुट वाली क्लिप में पहले तार को अच्छी तरह से मूड़ेंगे अब क्लिप को छोड़के एकदम लास्ट का भाग को एकदम ताइट होता है तो बस उसको दालकर हमें अच्छे से सट कर लिजए पहले तो देखिए एकदम अच्छे से चला गया अब इससे बं करके अच्छे से सेट करना है इधर उदर ना हो यह अच्छे से सेट हो जाता है तो बहुत अच्छे से हमारा बालों की क्लिप से भी हम सुई में धागा डालने का और्गिनाईजर तेयार कर लिए देखो इदम सूटी वाली मैंने सूई लिया है sophisticated जराभी चराद hooked से करेंड वी नहीं लगा और हमारा में भढ़ शुब में वो तार चल आ गया अब हम लेंगे धागा के दागा लेंगे अब धागे को मुन्हें उसतार में लेंगे जिस तरह घर में भाबी मम्मी दादी कोई न कोई सिलाई का काम करते हैं उनको इस तरह बना के दे दीजी यह बहुत खुश हो जाएंगे तो बहुत आसानी से हो चुका अब लिया है मैंने बॉटल का धकन जो पानी पीने का बॉटल आता है नाम उस धकन को वैसे ही फेक देते हैं तो उ हम अच्छी तरह से टाइट कर देंगे और उसे अच्छी से दबा देंगे तो बस लो हमारा और्गनाईजर तयार हो चुका है अब इसमें हम अब हम लेंगे सुई हैं अब सुई में हम हुँ उस तार को डालेंगी ये प्लास्टिक का तार है फ्रेंट देखिए कितने असान सब्सक्राइब चला गया बच्चा भी कोई डाल सकता है अब लेंगे हम ढगा घ्रीर को की इस् takim टार में ढलेंगे हैं बहुत आसानी सगे हम उस तार से सूय को बहर निकालेंगे तो भूँव में बहुत सब्सक्राइब कीजिए तो हमने आज तीन और्गिनाइजर बनाया आपको जो भी पसंद आप उससे सुई में धागा डालीजिए फ्रेंड वीडियो को जरूर शेयर करिए और सुई में धागा डालना बहुत आसान है